Hello student, welcome to TET and CTET cracker channel. आज की इस वीडियो में हम लोग क्लास 6 NCERT book geography के फर्स्ट चैप्टर को देखेंगे। और ये हम लोगों के लिए क्यों महत्वपूर्ण है, क्योंकि ctet paper 2 में ज्योग्राफी से क्वेश्चन आते ही आते हैं। अगर आप 6, 7 और 8 ज्योग्राफी को ज्योग्राफी जो NCERT book है उसको आप पढ़ लेंगे तो आपका एक भी क्वेश्चन ज्योग्राफी से नहीं छूटेगा। और वैसे भी कोई भी आप teaching exam दे रहे हैं तो वहाँ आप अगर socialscience से हैं तो आपको ये सारे जो इसमें जो फैक्ट दिया हुआ रहता है वहाँ यूजफुल होगा। ये NCERT book है, NCERT हर जगह यूजफुल होता है। तो हम लोग आज क्या करेंगे, इस चैप्टर को अच्छे से समझेंगे, राइट। देखिए इस बुक में NCERT book जो है क्लास 6 ज्योग्राफी, इसमें कितने चैप्टर आपको पढ़ना होगा। तो फर्स्ट में है सौरमंडल में पृथ्वी, सेकेंड है ग्लोब अक्षांश एवं देशांतर, और थर्ड में है पृथ्वी की गतियाँ, फोर में है मानचित्र, फाइव में पृथ्वी के प्रमुख परिमंडल, सिक्स में है पृथ्वी के प्रमुख स्थल रूप, और सेवन में हमारा देश भारत, एट में है भारत जलवायु वनस्पति तथा अन्य प्रणाली प्राणी, है ना। तो हम लोग एक सप्ताह के अंदर इस बुक को ख़त्म कर देंगे। उसके बाद क्लास 7 NCERT geography को स्टार्ट करेंगे और साथ में हम लोग साइकोलॉजी के भी जो जितने भी थ्योरी हैं सबको हम लोग सीखते जाएंगे, ठीक है। तो ये वीडियो विशेषकर उन लोगों को ज़्यादा हेल्पफुल होगा जिनके पास NCERT book नहीं है, ठीक है, और वो ctet में अच्छे मार्क्स लाना चाहते हैं, तो उनके लिए ये वीडियो जो होगा, ये जो सीरीज होगा, वो रामबाण की तरह काम करेगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। सौरमंडल में पृथ्वी, है ना। तो सौरमंडल में पृथ्वी, पूर्णिमा सबसे पहला पॉइंट यहाँ देखिए, पूर्णिमा क्या होता है, यहाँ से क्वेश्चन आया हुआ भी था कि पूर्णिमा जो है क्या होता है। तो एक महीना में आप एक बार पूर्णिमा जो पूर्ण चंद्रमा होता है उसको आप रातों में देख सकते हैं, तो उसी को पूर्णिमा कहता है। पूर्णिमा कितने दिन के बाद होता है, तो एक महीना के बाद होता है, यानी 30 दिन के बाद पूर्णिमा, 30 दिन में पूर्णिमा होता है। और 15 दिन के बाद जो होता है उसे अमावस्या कहते हैं, और अमावस्या को नए चंद्रमा का रात्रि भी कहा जाता है। आप इससे कंफ्यूज नहीं होइएगा। तो इसको जो है पूर्णिमा और अमावस्या को आप ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, खगोलीय पिंड किसे कहते हैं, है ना। खगोलीय पिंड किसे कहते हैं? तो सूर्य, चंद्रमा तथा वे सभी वस्तुएं जो रात के आसमान में चमकती है उसे क्या कहते हैं? उसे खगोलीय पिंड कहते हैं। ठीक है, खगोलीय पिंड किसे कहते हैं? सूर्य, चंद्रमा तथा वे सभी वस्तुएं जो रात के समय आसमान में चमकती है उसे हम खगोलीय पिंड कहते हैं। ठीक है, क्या होता है कि इस जो खगोलीय पिंड है, बहुत सारा खगोलीय पिंड है, इनमें से कुछ खगोलीय पिंड बड़ा आकार वाले तथा गर्म होते हैं। ठीक है, ये गैसों से बने होते हैं, इसके पास अपनी ऊष्मा तथा प्रकाश होते हैं जिसे वे बहुत बड़ी मात्रा में उत्सर्जित करते हैं, है ना। इन खगोलीय पिंड को तारा कहते हैं। देखिए, आपको इस चैप्टर में दो बात इम्पोर्टेंट होगा, तारा और ग्रह किसे कहते हैं। तो तारा क्या होता है कि जिसमें अपनी ऊष्मा होती है, है ना, अपनी ऊष्मा तथा प्रकाश होता है उसे तारा कहते हैं। ठीक है, तारा के पास अपना प्रकाश होता है, अपना ऊष्मा होता है, लेकिन ग्रह के पास अपना प्रकाश नहीं होता है। ठीक है, अपनी ऊष्मा नहीं होती है। तो तारा और ग्रह में यही अंतर है, तारा के पास अपना ऊष्मा प्रकाश होता है और ग्रह के पास नहीं होता है। यहाँ से क्वेश्चन आया हुआ है, इसलिए इस पॉइंट को आप लोग ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है, ये आप देख रहे हैं, ये क्या है? रात्रि में आसमान की ओर देखते समय आप तारों के विभिन्न समूहों द्वारा बनाई गई विभिन्न आकृति को देख सकते हैं। आप जब रात्रि में छत पे चढ़ेंगे तो क्या देखेंगे कि आसमान में इस तरह से एक पैटर्न बनता है, ठीक ना, तारा के थ्रू एक तरह से पैटर्न बनता है। और ये जो पैटर्न बनता है ये आकृतियों पैटर्न की तरह दिखता है, ये इसी को हम क्या कहते हैं, इसी को नक्षत्र मंडल कहते हैं। ठीक है, तो नक्षत्र मंडल किसे कहते हैं? तारों के विभिन्न समूह द्वारा बनाई गई विविध आकृतियों को हम नक्षत्र मंडल कहते हैं। अरसा मेजर क्या है, या अरसा मेजर को बिग बियर कहते हैं। इसी प्रकार का एक नक्षत्र है, कौन? अरसा मेजर या बिग बियर जो है इसी प्रकार का एक नक्षत्र है। ठीक है, ये भी एक पैटर्न बनाता है। ठीक, अब देखिए ध्रुव तारा जो होता है हमेशा उत्तर दिशा को दिखाता है। यहाँ से भी क्वेश्चन आया हुआ है कि ध्रुव तारा किस दिशा को इंडिकेट करता है, तो ध्रुव तारा हमेशा उत्तर दिशा को इंडिकेट करता है। देखिए ये ध्रुव तारा होता है और ये उत्तर दिशा को इंडिकेट करता है। ठीक है, अब यहाँ से देखिए, ये जो चैप्टर है फर्स्ट चैप्टर, ये बहुत इम्पोर्टेंट है। यहाँ से कई क्वेश्चन पूछे गए हैं। देखिए यहाँ से भी क्वेश्चन बना है कि बृहस्पति, शनि और यूरेनस के चारों ओर छल्ले हैं। ठीक है, किसके किसके पास छल्ले हैं? तो बृहस्पति, शनि और यूरेनस के पास छल्ले हैं, ठीक ना। असंख्य ये छल्ले क्या होते हैं, क्या चीज़ ये है? तो असंख्य छोटे छोटे पिंडों से बनी ये पट्टी है, ठीक है। पृथ्वी से इन छल्लों को प्रभाव शक्तिशाली दूरबीन की सहायता से देखा जा सकता है। देखिए प्लेनेट के बारे में, ग्रह के बारे में हम लोग समझे थे कि ग्रह जो है उसमें अपना प्रकाश और ऊष्मा नहीं होती है, ठीक है। ग्रह में अपना प्रकाश या ऊष्मा नहीं होती है, ग्रह को प्लैनेट भी कहते हैं। आप इंग्लिश वर्ड याद रखेंगे तो इसमें ज़्यादा फायदा होगा, ठीक है। और जो प्लैनेट है वो ग्रीक भाषा के प्लेनेटाई से बना हुआ है, जिसका अर्थ होता है परिभ्रमक या चारों ओर घूमने वाला, ठीक है। यहाँ देखिए थोड़ा सा यहाँ से क्वेश्चन भी आया हुआ है कि आंतरिक ग्रह क्या होता है, आंतरिक ग्रह के अंदर कौन कौन से ग्रह होते हैं। तो आंतरिक ग्रह के अंदर बुध, शुक्र, बृहस्पति और मंगल ग्रह होता है, ठीक है। आंतरिक ग्रह के अंदर कौन कौन से ग्रह होते हैं? तो बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल। आंतरिक ग्रह सूर्य के बहुत नज़दीक है, ठीक ना। आंतरिक ग्रह जो है वो सूर्य के बहुत निकट है और ये ग्रह जो है ये चट्टानों से बने होते हैं, ठीक है। ग्रह दो तरह के होते हैं, आंतरिक और बाह्य, ठीक है। तो सूर्य से जो चार ग्रह है, निकट का जो चार ग्रह है उसे आंतरिक ग्रह कहते हैं। और आंतरिक ग्रह जो होता है चट्टानों से बना हुआ होता है। और सूर्य से लास्ट जो चार ग्रह है उसको हम बाह्य ग्रह कहते हैं, ठीक ना। बाह्य ग्रह जो है गैस से बना हुआ होता है, ठीक है। देखिए बाह्य ग्रह जो है वो क्या चीज़ से बना हुआ होता है, वो गैस से बना हुआ होता है। आप यहाँ देख पा रहे होंगे कि बाह्य ग्रह सूर्य से बहुत दूर है तथा बहुत बड़े आकार के हैं। ये गैस और तरल पदार्थ से बने हुए हैं, ठीक है।
तो बाह्य ग्रह में कौन आता है? बृहस्पति, शनि, यूरेनस, नेपच्यून। ठीक है, हम लोग इसमें क्या सीखें कि ग्रह कितने प्रकार के होते हैं? ग्रह दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन? आंतरिक और बाह्य। आंतरिक ग्रह चट्टानों से बना होता है और सन से जो सूरज है उससे निकट जो चार ग्रह है उसे हम आंतरिक ग्रह कहते हैं। आंतरिक ग्रह चट्टानों से बना होता है और सूरज को से जो लास्ट चार ग्रह है उसे हम बाह्य ग्रह कहते हैं। और बाह्य ग्रह जो होता है गैस तरल पदार्थ से बना हुआ रहता है। ठीक है, ये क्वेश्चन कई बार आया हुआ है, इसको आप ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट है सौरमंडल। तो सौरमंडल क्या है? देखिए, सौरमंडल सूरज, सौरमंडल सूर्य 8 ग्रह, उपग्रह तथा अन्य खगोलीय पिंड है जिसे क्षुद्र ग्रह या उल्का पिंड मिलकर सौर मंडल का निर्माण करते हैं। ठीक ना, सारे ग्रह मिलकर के किस चीज़ का निर्माण करता है? तो सौर मंडल का निर्माण करता है। उसे हम सौर परिवार के नाम देते हैं, जिसका मुखिया कौन होता है? सूर्य होता है। जैसे आप लोग को अपने अपने घर में एक घर का जो मुखिया होता है वो हमारे फादर होते हैं, उसी तरह से ये सौर मंडल जो है एक सौर का परिवार है और इसका जो मुखिया है वो कौन है? सन है। ठीक, सूरज है। अब यहाँ से थोड़ा सा आप ध्यान देंगे, यहाँ पर आप ध्यान देंगे, यहाँ से कई क्वेश्चन बन सकते हैं इस साल के लिए, है ना। 2020 के लिए जो ctet होगा यहाँ से कई क्वेश्चन बन सकता है। तो क्या बन सकता है जो आप देखिए, ज्योग्राफी एक अंग्रेजी शब्द है और यह ग्रीक भाषा से लिया गया है, जिसका अर्थ है पृथ्वी का विवरण। ठीक है, ज्योग्राफी जो शब्द है कौन सा भाषा से लिया गया है? ग्रीक भाषा। इसका क्या अर्थ होता है? पृथ्वी का विवरण होता है। यह दो ग्रीक शब्दों से मिलकर बना है, जिनमें GE शब्द का अर्थ है पृथ्वी एवं ग्राफिया का अर्थ है लिखना, है ना। GE का जो अर्थ होता है वो पृथ्वी है और ग्राफिया का अर्थ होता है लिखना। <clears throat> तो इस तरह से ये शब्दों का उत्पत्ति हुआ है। और भी आप यहाँ कुछ देख पाएंगे, देखिए जियोलॉजी पृथ्वी का अध्ययन। जियोलॉजी जिसमें हम पृथ्वी का अध्ययन करते हैं उसे क्या कहेंगे? जियोलॉजी। पृथ्वी का मापन करते हैं जियोमेट्री, ठीक ना। और पृथ्वी के आकार के अनुरूप का जो अध्ययन होता है उसको हम जियो आईडी कहते हैं। ठीक है, इस तरह से इस शब्द को भी आप ध्यान में रखेंगे। और यहाँ सूर्य के बारे में दिया हुआ है।
क्या है जो सूर्य पृथ्वी से लगभग 15 किलोमीटर दूर है। इसमें यही जो एक लाइन है वो आपके लिए इम्पोर्टेंट है कि सूर्य पृथ्वी से कितना करोड़ किलोमीटर दूर है, तो 15 करोड़ किलोमीटर दूर है। अब ग्रह के बारे में देख लीजिए कि ग्रह हमारे सौरमंडल में कितने ग्रह हैं, यहाँ से क्वेश्चन डायरेक्ट बन सकता है। तो हमारे सौरमंडल में 8 ग्रह हैं और सूर्य से दूरी के अनुसार वे हैं। तो सूर्य से दूरी के अनुसार देखिए कौन कौन सा ग्रह होता है, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, यूरेनस, नेपच्यून, है ना। तो सूरज के जो सबसे निकट ग्रह है वो बुध है। इसमें बहुत स्टूडेंट कंफ्यूज होता है कि सूरज का जो निकट ग्रह है वो शुक्र होता है, नहीं, सूरज का जो निकट ग्रह होता है वो बुध होता है। बुध, उसके बाद शुक्र आता है, फिर पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून। आप इस तरह से इसको याद कर सकते हैं, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, ठीक है, ये आंतरिक ग्रह है। बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, ये आंतरिक ग्रह है और ये क्या चीज से बना हुआ, चट्टान से। और इसे इसके बाद जो 4 ग्रह है इसे बाह्य ग्रह है और क्या चीज से बना है, गैस से। बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून, ये चारों जो है ये बाह्य ग्रह है और गैस से बना हुआ है। अंग्रेजी में आप इसको इस तरह से याद रख सकते हैं, my very efficient mother just serve us nuts, ठीक है। जो रेड कलर का जो अल्फाबेट है उससे देखिए सभी प्लानिट का नाम बन रहा है। एम से मार्च, वी से वेनस, ई से अर्थ, एम से जुपिटर एंड एस से सैटर्न, you से यूरेनस, एन से नेपच्यून। ये सारे प्लानिट का नाम बन रहा है, आप इससे भी याद रख सकते हैं, राइट। यहाँ से देखिए क्वेश्चन बन सकता है, पृथ्वी के सभी 8 ग्रह एक निश्चित पथ पर सूर्य का चक्कर लगाते हैं। जो जिस पथ से सभी ग्रह सौरमंडल का चक्कर लगाता है और ये रास्ते कैसा है तो दीर्घवृत्ताकार है, ठीक है। जिस रास्ते से सारे ग्रह जो है सौरमंडल का चक्कर लगाता है, सूर्य का जो चक्कर लगाता है, उस रास्ता को क्या कहते हैं तो दीर्घवृत्ताकार रास्ता कहते हैं। वो रास्ता कैसा है तो दीर्घवृत्ताकार है। ये कक्षा कहलाता है, ठीक है। ये क्या कहलाता है, ये कक्षा कहलाता है। प्लेटो के बारे में देख लीजिए, ये उतना इम्पोर्टेंट नहीं है क्योंकि इसे क्वेश्चन नहीं आता है। अभी तक प्लेटो भी एक ग्रह माना जाता था, परंतु अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संगठन ने अपनी बैठक अंतर्राष्ट्रीय खगोल पे आता है। पृथ्वी कितने नंबर पे आता है? तो पृथ्वी जो है तीसरा नंबर पे आएगा, राइट। अगर हम आकार में बात करें तो पृथ्वी जो है पांचवा सबसे बड़ा ग्रह है, ठीक ना। अगर सबसे बड़ा ग्रह की बात करें तो सबसे जो बड़ा ग्रह है वो है बृहस्पति, ठीक है। अब भूआभ क्या होता है, भूआभ किसे कहते हैं? तो भूआभ का अर्थ होता है पृथ्वी के समान आकार, ठीक है। पृथ्वी के समान जो आकार है उसे हम क्या कहते हैं? भूआभ कहते हैं, ठीक है। पृथ्वी सौरमंडल का सबसे अद्भुत ग्रह है, ठीक ना। पृथ्वी जो है सौरमंडल का सबसे यूनिक ग्रह है क्योंकि यहाँ पर जीवन संभव है, ठीक है। अब यहाँ देखिए, प्रकाश की गति लगभग 3 लाख किलोमीटर प्रति सेकेंड है, ठीक ना। प्रकाश की गति जो है वो लगभग 3 लाख किलोमीटर प्रति सेकेंड है। That means जो प्रकाश का जो गति है वो एक सेकेंड में 3 लाख किलोमीटर आता है। और इतना ज़्यादा गति होने के बावजूद भी जो सन है, सूरज है, उसका प्रकाश पृथ्वी पर आने में 18 मिनट का समय लगता है, ठीक है। आप इससे अंदाज लगा सकते हैं कि कितना दूर हमारा पृथ्वी है सूरज से। एक और रोचक बात इसमें दिया हुआ है कि नील आर्मस्ट्रांग पहले व्यक्ति थे जिन्होंने चंद्रमा पर कदम रखा, ठीक है। कितने में कदम रखा? तो 21 जुलाई 1969 में, ठीक ना। 21 जुलाई 1969 में सबसे पहले चंद्रमा पर कदम रखा। कौन? नील आर्मस्ट्रांग, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा गया और संभावना रहता है कि कोई भी एग्जाम में इस टाइप का क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक ना। नेक्स्ट, अब चंद्रमा के बारे में हम समझेंगे कि चंद्रमा का क्या है। तो हमारी पृथ्वी के पास केवल एक ग्रह है, ठीक है। हमारी पृथ्वी के पास जो है केवल केवल एक ग्रह है, वो कौन सा है? चंद्रमा, ठीक है। ये चंद्रमा है। इसका व्यास पृथ्वी के व्यास के केवल 1/4 है, ठीक है। पृथ्वी का जितना व्यास है उसका 1/4 जो है चंद्रमा का व्यास है। यह इतना बड़ा प्रतीत होता है क्योंकि यह हमारे ग्रह से अन्य खगोलीय पिंडों के अपेक्षा नज़दीक है, ठीक ना। चंद्रमा को आप उतना बड़ा देखते हैं, इसका मतलब है कि चंद्रमा जो है वो हमसे पृथ्वी से नज़दीक है, इसलिए हमें इतना बड़ा दिखता है। इसकी हमसे कितनी लगभग दूरी हो सकती है? तो ये चंद्रमा जो है इसकी जो दूरी है 3,84,400 किलोमीटर दूर है। कहाँ से? अर्थ से, ठीक है।
अब यहाँ पर भी कुछ फैक्ट दिया हुआ है। उपग्रह, उपग्रह क्या है? तो उपग्रह जो है एक खगोलीय पिंड है जो ग्रह के चारों ओर उसी प्रकार चक्कर लगाता है जिस प्रकार सूर्य के चारों ओर ग्रह चक्कर लगाता है। ठीक है, उपग्रह क्या है? उपग्रह एक खगोलीय पिंड है और ये जो है ग्रह के चारों ओर चक्कर लगाता है। ठीक है, तो सूर्य का चक्कर कौन लगाता है? ग्रह। और ग्रह का चक्कर कौन लगाता है? उपग्रह। ठीक है, इस तरह से आप इसको ध्यान में रखेंगे। मानव निर्मित उपग्रह एक कृत्रिम पिंड है। मानव निर्मित जो उपग्रह होता है जिसको भेजा जाता है वो क्या है? एक कृत्रिम पिंड है। ठीक है, कृत्रिम आर्टिफिशियल पिंड है, यह वैज्ञानिकों के द्वारा बनाया जाता है। ठीक है, और इसका प्रयोग ब्रह्मांड के बारे में जानकारी प्राप्त करने एवं पृथ्वी पर संचार माध्यम के लिए किया जाता है। ठीक है, तो इस रॉकेट के द्वारा अंतरिक्ष में भेजा जाता है एवं पृथ्वी की कक्षा में स्थापित कर दिया जाता है और वहाँ से इंफॉर्मेशन इकट्ठा किया जाता है और उसका सूचना भेजा जाता है। ठीक है, तो अंतरिक्ष में उपस्थित कुछ भारतीय उपग्रह है, इसको आप ध्यान में रख सकते हैं। तो अंतरिक्ष में उपस्थित कौन कौन से भारतीय उपग्रह हैं? तो यहाँ देखिए इनसेट, IRS, एडोसेट इत्यादि जो है ये भारतीय उपग्रह है जो अंतरिक्ष में उपस्थित है। ठीक, नेक्स्ट पेज क्या है? नेक्स्ट पेज में है चंद्रमा पृथ्वी का एक चक्कर लगभग 27 दिन में पूरा करता है। ठीक है, चंद्रमा जो है पृथ्वी का एक चक्कर कितने दिन में पूरा करता है? तो 27 दिन में पूरा करता है। ठीक है, चंद्रमा की परिस्थितियां जीवन के लिए अनुकूल नहीं है। ठीक है, चंद्रमा की जो परिस्थितियां हैं वहाँ जीवन के लिए अनुकूल नहीं है। यहाँ ना पानी है और ना वायु है। ठीक है, चंद्रमा पर नहीं तो पानी है और नहीं तो वायु है। इसकी सतह पर जो है पर्वत, मैदान और गड्ढे हैं। ठीक है, जो चंद्रमा की सतह पर छाया बनाता है। ठीक, पूर्णिमा के दिन चंद्रमा पर इनकी छाया देखी जा सकती है। पूर्णिमा के दिन आप जब चंद्रमा को देखेंगे तो छाया सा दिखेगा। ठीक, अब हम लोग बात कर लेते हैं क्षुद्र ग्रह। तो क्षुद्र ग्रह क्या है? तारों, ग्रहों एवं उपग्रहों के अतिरिक्त असंख्य छोटे छोटे पिंड भी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं और इन्हीं पिंड को हम क्या कहते हैं? क्षुद्र ग्रह कहते हैं। ठीक है, क्षुद्र ग्रह किसे कहते हैं? तो तारों, ग्रहों एवं उपग्रहों के अतिरिक्त जो छोटे छोटे पिंड हैं और वो जो पिंड है सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाता है उसे हम क्षुद्र ग्रह कहते हैं। ये किसके किसके बीच होता है? तो मंगल और बृहस्पति के कक्षाओं के बीच होता है। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन आया हुआ है।
कि जो क्षुद्र ग्रह है किसके बीच होता है, तो मंगल और बृहस्पति के बीच क्षुद्र ग्रह बनता है, रहता है। ठीक है, वैज्ञानिकों के अनुसार क्षुद्र ग्रह ग्रह का ही एक भाग है जो कि बहुत वर्ष पहले विस्फोट होने के बाद ग्रहों से टूटकर अलग हो जाता है। ठीक है, क्षुद्र ग्रह क्या है, ग्रहों का ही एक भाग है और वो विस्फोट होने के कारण क्या हुआ, टूटकर अलग हो जाता है। ठीक है, उल्का पिंड के बारे में आप समझेंगे कि उल्का पिंड क्या है। तो उल्का पिंड सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले पत्थरों के छोटे छोटे टुकड़े को क्या कहते हैं, उल्का पिंड कहते हैं। ठीक है, सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले छोटे छोटे पत्थर के जो टुकड़े होते हैं उसे उल्का पिंड कहते हैं। ये उल्का जो पिंड होता है ये पृथ्वी के इतने नज़दीक आ जाते हैं कि इनकी प्रवृत्ति पृथ्वी पर गिरने की होती है, है ना। और इस प्रक्रिया के दौरान वायु के साथ घर्षण होने के कारण ये गर्म होकर जल जाते हैं। ठीक है, और जब ये जलता है जिसके फलस्वरूप क्या होता है, चमकदार प्रकाश उत्पन्न होता है। कभी कभी जो नहीं जल पाता है वो पृथ्वी के तल में आके गिरती है, जिससे धरातल पर गड्ढे बन जाते हैं। ठीक है, आकाशगंगा क्या है, यह लाखों तारों का समूह है। आकाशगंगा क्या है, तो लाखों तारों का समूह है। ठीक है, इसे आकाशगंगा कहते हैं और मिल्की वे भी कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट पेज पे क्या है, आकाश गंगाएं मिलकर ब्रह्मांड का निर्माण करती है। ब्रह्मांड की विशालता की कल्पना करना अत्यधिक कठिन है। वैज्ञानिक अभी भी इसके बारे में अधिक से अधिक जानकारी एकत्र करने में जुटी है। ब्रह्मांड को आप उसका लिमिट के बारे में पता नहीं लगा पाए हैं, अभी तक इसकी जानकारी नहीं है कि ब्रह्मांड कितना दूरी तक फैला हुआ है। इसको आप फिगर के थ्रू समझिए। जैसे देखिए, यहाँ ये पृथ्वी है और पृथ्वी के ऊपर क्या है, सौरमंडल है। ठीक है, सौरमंडल के ऊपर क्या है, आकाशगंगा है, और आकाशगंगा के ऊपर क्या है, ब्रह्मांड है। ठीक ना, ब्रह्मांड है। और ब्रह्मांड का जो दूरी है, कितना तक ब्रह्मांड है, कितना दूर तक ब्रह्मांड है, इसका पता अभी तक कोई वैज्ञानिक ने नहीं लगाया है। ठीक है, तो इस तरह से आप याद रख सकते हैं कि पृथ्वी के ऊपर कौन है, सौरमंडल है। सौरमंडल के ऊपर आकाशगंगा है। आकाशगंगा क्या है, लाखों तारों का एक समूह है। ठीक, और आकाशगंगा के ऊपर क्या है, ब्रह्मांड है। ठीक है, तो इसका भी क्वेश्चन आप देख सकते हैं। ग्रह और तारे में क्या अंतर है, तो ग्रह का अपना लाइट उष्मा नहीं होता है और तारे का अपना उष्मा प्रकाश होता है। सौरमंडल से आप क्या समझते हैं, सौरमंडल जो है सौर का एक परिवार है। ठीक है, जिसमें सारे ग्रह, तारा, उपग्रह सब कुछ आता है। ठीक है, अब सूर्य से उनकी दूरी के अनुसार सभी ग्रहों का नाम लिखें। ये हम लोग देखे हैं, बुध, शुक्र, पृथ्वी, है ना, मंगल, इस तरह से इसको आप लिख सकते हैं। तो पृथ्वी के अद्भुत ग्रह क्यों कहा जाता है? क्योंकि यहाँ पर जीवन संभव है। पृथ्वी एक यूनिक प्लानिट है जहाँ पे जीवन संभव है। यहाँ पर क्वेश्चन है, हम हमेशा चंद्रमा का एक ही भाग को देखते हैं क्यों? तो हम हमेशा चंद्रमा का एक ही भाग देख पाते हैं क्योंकि जो पृथ्वी है वो अपने अक्ष पे घूमते रहता है, है ना। और वो घूमने के कारण क्या होता है कि हम उसको एक ही तरफ देख पाते हैं। ब्रह्मांड क्या है? ब्रह्मांड का दूरी अभी तक कोई पता नहीं लगाया। सबसे ऊपर क्या है? ब्रह्मांड है, ठीक है। किस ग्रह को पृथ्वी के जुड़वा ग्रह के नाम से जाना जाता है? तो शुक्र ग्रह को पृथ्वी के जुड़वा ग्रह के नाम से जाना जाता है। सूर्य से तीसरा सबसे नज़दीक ग्रह कौन है? पृथ्वी है। इस तरह से ये जो फर्स्ट चैप्टर था हमारा सौरमंडल, इसको हम लोग देख लिए हैं। और नेक्स्ट वीडियो में चैप्टर 2 होगा जिसका नाम क्या है, हम लोग अभी कंटेंट को देखे थे, जिसका नाम है ग्लोब अक्षांश एवं देशांतर, ठीक है। तो अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.